Welcome our YouTube channel Gs with ashu. Bihar pradhan shikshak के लिए सेट प्रैक्टिस कराया जा रहा है, जिसमें आज हम लोग पॉलिटी से संबंधित अति महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखने वाले हैं। इस वीडियो में इसमें सारे के सारे प्रश्न बहुत ही सिलेक्टेड दिए गए हैं, जो आपके एग्जाम में आने की पूरी संभावना है, इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को लाइक और किसी भी एक ग्रुप में शेयर जरूर कर दीजिएगा। एग्जाम आज हो या कल होना तय है, इसलिए हर दिन प्रैक्टिस करते रहिए। चलिए शुरू करते हैं और आप लोग भी सोचिएगा अपना आंसर क्या हो सकता है। पहला प्रश्न है, जम्मू कश्मीर का संविधान कब लागू हुआ था? जम्मू कश्मीर का संविधान लागू हुआ था 26 जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन को, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न देखते हैं, संविधान के किस अंग में लोक कल्याणकारी राज की अवधारणा निहित है? लोक कल्याणकारी राज की अवधारणा निहित है राज के नीति निदेशक तत्वों में, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, संविधान के किस अनुच्छेद के प्रावधान के अंतर्गत भारत सरकार द्वारा भारत रत्न, पद्म विभूषण आदि अलंकार प्रदान किए जाते हैं? तो दोस्तों वह अनुच्छेद है अनुच्छेद 18, ऑप्शन नंबर डी। अनुच्छेद 18 के तहत भारत सरकार के द्वारा भारत रत्न, पद्म विभूषण आदि अलंकार प्रदान किए जाते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, गोवा का 25वां राज्य का दर्जा कब दिया गया था? गोवा को 25वां राज्य का दर्जा दिया गया था 30 मई उन्नीस सौ सतासी को, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न देखते हैं, संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष के रूप में किसे निर्वाचित किया गया था? संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष के रूप में निर्वाचित किया गया था डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न देखते हैं, संविधान सभा के प्रारूप समिति के सदस्यों की संख्या कितनी थी? संविधान सभा के प्रारूप समिति के सदस्यों की संख्या थी 7, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? भारत के प्रथम मुख्य न्यायाधीश थे A G Kania, option number C. अगला प्रश्न देखते हैं, संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार पद पर किसकी नियुक्ति की गई थी? संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार पद पर नियुक्ति की गई थी डॉक्टर बी एन राव को, ऑप्शन नंबर बी।
अगला प्रश्न देखते हैं, मौलिक अधिकारों के बारे में सुनवाई करने का अधिकार किसको दिया गया है? मौलिक अधिकारों के बारे में सुनवाई करने का अधिकार दिया गया है सर्वोच्च और उच्च न्यायालय को, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न देखते हैं, संघीय क्षेत्रों के दिन प्रतिदिन का प्रशासन कौन देखता है? संघीय क्षेत्रों के दिन प्रतिदिन का प्रशासन देखता है राष्ट्रपति, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखते हैं, भाषा के आधार पर सर्वप्रथम गठित किए जाने वाले राज्य कौन सा था? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। भाषा के आधार पर सर्वप्रथम गठित किए जाने वाला राज्य था आंध्र प्रदेश, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत के देसी रियासतों के विलय में जिन दो व्यक्तियों ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई वह कौन थे? तो दोस्तों वह थे सरदार पटेल तथा VP Menon, option number B. अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय संविधान का कौन सा भाग प्रेस की स्वतंत्रता को सुनिश्चित करता है? भारतीय संविधान का जो भाग प्रेस की स्वतंत्रता को सुनिश्चित करता है वह अनुच्छेद है अनुच्छेद 19, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, भारत की संसदीय व्यवस्था किस देश की संसदीय व्यवस्था पर आधारित है? आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ब्रिटेन। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रारूप समिति के सामने प्रस्तावना को किसने प्रस्तुत की थी? प्रारूप समिति के सामने प्रस्तावना को प्रस्तुत किया गया था जवाहरलाल नेहरू के द्वारा, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न देखते हैं, संविधान के किस संशोधन के द्वारा संविधान में समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष तथा राष्ट्र की एकता व अखंडता सब जोड़े गए हैं? तो दोस्तों वह संशोधन था बयालीसवां संशोधन, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न देखते हैं, राज्यों को भाषा के आधार पर गठित करने हेतु 1948 में गठित प्रथम आयोग के अध्यक्ष कौन था? राज्यों को भाषा के आधार पर गठित करने हेतु 1948 में गठित प्रथम आयोग का अध्यक्ष था justice S K Dhar, option number C. अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, मौलिक अधिकारों के उल्लंघन के लिए किसी भी नागरिक को सीधे सर्वोच्च न्यायालय में जाने का अधिकार संविधान के किस अनुच्छेद के द्वारा प्रदत्त है? तो दोस्तों वह अनुच्छेद है अनुच्छेद 32 के द्वारा, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखते हैं, सरकार ने अस्पृश्यता को समाप्त करने के लिए संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत कार्रवाई की है? तो दोस्तों वह अनुच्छेद है अनुच्छेद 17, ऑप्शन नंबर बी। अगला और अंतिम प्रश्न देखते हैं, कौन सी संस्था देश में पंचवर्षीय योजना को स्वीकृति प्रदान करने वाली सर्वोच्च संस्था है? देश की पंचवर्षीय योजना को स्वीकृति प्रदान करने वाली सर्वोच्च संस्था है राष्ट्रीय विकास परिषद, option number C. Thank you.